Hello everyone, how are you all? सभी अच्छे हैं आप सभी? ये टेक्स्ट सेक्शन में डेली हम आपको या वीकली एक लेसन कराएंगे, एक पोएम कराएंगे, एक विस्टास का लेसन कराएंगे। So today we are going to do the poem Keeping Quiet, written by poet Pablo Neruda. देखो, सबसे पहले जरूरी क्या होता है बच्चों, किसी भी पोएम का ऑब्जेक्टिव है। What is the objective and what does the poet want us to understand? Poet हमसे क्या चाहता है कि वो किस बात को समझे और किस प्रकार उस सिचुएशन को अपने ऊपर लागू करे। Pablo Neruda चिली के रहने वाले पोएट थे। उन्नीस सौ चार में उनका जन्म हुआ and he died in nineteen seventy three. ये तो पोएट के बारे में थोड़ी इंट्रोडक्शन होगी। उसकी पोएम आमतौर पर इजी होती है, जैसे ये पोएम Keeping Quiet है, अभी आप देखेंगे इसकी बिल्कुल लैंग्वेज बहुत इजी है। और उसने he won the Nobel Prize for literature in nineteen seventy one. उन्नीस सौ इकहत्तर में उसको नोबेल प्राइज भी मिला था। इस पोएम के माध्यम से Neruda talks about the necessity यानी importance of quiet, introspection. Introspection होता है अपने अंदर विचार कीजिए, and creating a feeling of mutual understanding among human beings. और ये देखिए कि दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने में, दुनिया के सेंटर में, लेफ्ट से राइट में, जहां भी जो लोग रहते हैं उनके साथ एक अंडरस्टैंडिंग बनाइए। क्यों? क्योंकि human beings are same all over the world. तो ये ब्रॉड थीम था उसका, और वो हमसे अपील करते हैं Pablo Neruda कि that we must keep quiet to promote human understanding. ये इसका ऑब्जेक्टिव है पोएम का। तो पोएम का ऑब्जेक्टिव समझना भी बहुत जरूरी है। अब इसमें हम क्या क्या डिस्कस करेंगे? टाइटल ऑफ the poem, ठीक है, पोएम किस चीज के बारे में है, what do you think the poem is about, keep, और बेनिफिट्स ऑफ इंट्रोस्पेक्शन, कि हम इंट्रोस्पेक्शन करते हैं, अपने अंदर मन में विचार करते हैं, तो उसके क्या फायदे हैं। Peace of mind leads to success, जिसका एक मोटो होता है peace of mind. If you are peaceful you will get success. ये एक दूसरे से रिलेट है, ठीक है। अब सीधा हम पोएम पे चलते हैं, आपको वही सारी बातें बताएंगे। ये देखिए poem keeping quiet Pablo Neruda. इस पोएम के अंदर जो हमारे पोएट हैं वो उन्नीस सौ चार से उन्नीस सौ तिहत्तर तक रहे। Is the pen name, ये पेन नेम है उसका, अपना ओरिजिनल नेम नहीं है। Pen name means nick name जिसे हम बोल देते हैं ना, ओरिजिनल नेम है उसका नेफ्टाली रिकार्डो रेस बोसबाल्टो। ये भी आपको याद आना चाहिए क्योंकि कई बार पेन नेम पर नेम पूछ लेते हैं एग्जाम में। और वो चिली के रहने वाले हैं, ठीक है। उसका नेफ्टाली रिकार्डो है उसका नाम बेसिकली। और उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्होंने नोबेल प्राइज जीता पोएट्री के लिए। अब ये जो पोएम का थीम यही है, नेसेसिटी, क्या नेसेसिटी ऑफ, क्या थीम है, necessity of quiet introspection and creating a feeling of mutual understanding among human beings. ये ही पोएम का थीम है कि हमें आपस में अपने मन में विचार करके और ये फील करना चाहिए कि दुनिया में जो भी ह्यूमन बीइंग है वो सब हमारे ब्रदर एंड सिस्टर हैं। अब what does the title suggest? आपने सोचा what do you think the poem is about? Poem किसके बारे में ये सोचा? अब इसका टाइटल है keeping quiet. This is the title, keeping quiet. Quiet means peace, calm, no sound, no noise, यानी एक ऐसा समय हो जब बिल्कुल आवाज ना हो। जैसे now he starts his poem. मैं आपको पहले पोएम ही करा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको पोएटिक डिवाइसेस भी बता दूंगा मेन मेन इसके, और थीम हम साथ साथ डिस्कस कर ही रहे हैं। Now we will count twelve and we will all keep still. अब हम एक से बारह तक गिनेंगे, एक से बारह तक गिनेंगे और उसके दौरान साइलेंस रहेगा, ये सब लोग चुप रहेंगे।
अब इसी से आप देखो, जब आप चुप रहेंगे पूरी दुनिया में तो कितनी नॉइज पोल्यूशन कम हो जाएगी, इंडस्ट्रीज की, फैक्ट्रीज की, गाड़ीज की, सब साइलेंट हो जाएगा। And we will all keep still. ये देखो, keeping quiet still, still का मतलब ही पीस है, नो मूवमेंट, नो साउंड, ठीक है, नो मूवमेंट, कोई मूवमेंट नहीं आपका, नो साउंड, कोई साउंड नहीं। Next, for once on the face of the earth, एक बार the earth, the earth means our mother tongue, यहाँ अर्थ का ई कैपिटल है और आगे दाल लगा है। What does it mean? The earth where we live, जहां हम रहते हैं, इस पृथ्वी को, इस पृथ्वी को अगर ये ठीक रहेगी तो हम अच्छे तरह से जीवन व्यतीत कर सकते हैं और हमारी आने वाली पीढ़ियां भी इसमें अपना जीवन अच्छी तरह व्यतीत कर सकते हैं। Let's not speak in any language, चाहे वो हिंदी हो, भाषा फ्रेंच हो, इंग्लिश हो, किसी भी भाषा में बात ना करें। In any, what does it mean? इसका मतलब क्या है? चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे नीदरलैंड हो, अलग अलग भाषाएं बोली जाती है वहां। इसका मतलब कोई भी किसी भी देश का नागरिक हो, बारह गिनने तक चुप रहेगा। Let's stop for one second, और एक सेकंड के लिए हम रुकें, and not move our arm so much. Arm so much का मतलब कि हम अपने काम को बढ़ाएं ना, अपने काम को रोक दें, अपने हाथों को रोक देंगे तो सारे काम रुक जाएंगे। अब अगर आप हाथ से कार्य करेंगे तो सारे काम चलते रहेंगे। And this is not intention of the poet, ये पोएट की इंटेंशन नहीं है। तो वो दो बातें कहते हैं, किसी भी भाषा को, किसी भी देश का हो, एक सेकंड के लिए हम अपनी आर्म्स को, अपने हाथों को, अपने एक्शन को, अपने कार्य को, अपने कर्मों को रोक दें। और इस दौरान हम क्या करें? क्यों रोक दें भाई? भाई क्यों रोक दें? It would be an exotic moment, exotic, special, ऐसा खास समय होगा वो, एक्साइटमेंट होगी, विदाउट रश, जिसके अंदर कोई रश नहीं होगा, कोई भीड़ भड़ाका नहीं होगा, विदाउट इंजन्स, कोई इंजन्स की चलने की आवाज नहीं होगी, scooter, motorcycle, car, jeep, truck, और वार में जितने टैंक्स हैं, जहाज हैं, कोई इंजन की आवाज नहीं आएगी। We would all be together in a sudden strangeness. Sudden means sudden, अचानक सब बंद कर देंगे। स्ट्रेंजनेस कहते हैं हम सारे स्ट्रेंजर हैं। मैं ब्रिटेन में रहने वाले किसी इंसान को नहीं जानता, मैं जर्मनी में रहने वाले किसी इंसान को नहीं जाता जानता, तो वह हमारे लिए स्ट्रेंजर ही है। इवन मैं केरला में बहुत से किसी एक आध को जानता हूँ, लोगों को नहीं जानता। केरला में भाषा भी अलग है, तमिलनाडु में भाषा भी अलग है। तो कहता है उस समय क्या बेनिफिट होगा, हम सब एक साथ, बेशक हम अजनबी हैं, लेकिन ऐसा लगेगा कि हम सब एक साथ हैं। और बेनिफिट क्या होगा, फिशरमैन इन कोल्ड सी, जो मछली पकड़ने वाले हैं वो कोल्ड सी में, समुद्र में मछली पकड़ने जाते हैं, वुड not harm Wales, कि वो मछलियों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, वेल्स को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तो उनका लाइफ भी पीसफुल हो जाएगा, कितनी जानें बच जाएंगी। And the man gathering salts would look at his hot hands, और वो एक ऐसा एग्जोटिक मूवमेंट होगा जिसके अंदर ना तो समुद्री जीवों को नुकसान होगा, और जो इंसान समुद्र में के पास नमक निकालता है उसके हाथ गल जाते हैं, नमक उसके हाथ गल जाते हैं। उस लेबर को, उस कामगार को इतना समय भी नहीं मिलता कि वो अपने हाथ देख सके कि उसके हाथों में कहाँ कहाँ हाथ गले हुए हैं। तो वो अपने हाथों को देखेगा, ओ I got hurt, मैं इतना इतने नुकसान हो गया मुझे, तो वो उस पर ध्यान देगा। इसका मतलब इस क्या है, इसका ब्रॉड मीनिंग यह है कि जो लेबर क्लास है वो भी अपनी तकलीफ देख सकता है। Those who prepare green wars, और जो लोग ग्रीन वार्स, ग्रीन वार का मतलब है हथियार बनते रहते हैं, युद्ध होता नहीं है, हथियारों से इनकम होती है, हथियार बनाने वाले इंडस्ट्रियलिस्ट, हथियार बनाने वाले देश ग्रीन वार चला रखे है, क्योंकि और तो वार कोई होता नहीं आजकल। वार्स विद गैस, और कहीं गैस से युद्ध हो रहा है, वार्स विद फायर, कहीं आग से युद्ध हो रहा है, victory with no survivors, this is important कि जीत तो होगी, लेकिन आज जो वार मान लो न्यूक्लियर वार हो जाए तो जीत तो किसी एक देश की हो जाएगी, लेकिन कोई उस जीत को मनाने वाला नहीं होगा, उस जीत को सेलिब्रेट करने वाला नहीं होगा, because everybody will be destroyed due to this dangerous weapons of human destruction.
Would put on clean clothes and walk about with their brothers. और ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट, ऐसे पैसे वाले लोग और ऐसे अमीर देश, अमीर लोग साफ सुथरे कपड़े पहन के जहाज में बैठ के निकल जाएंगे, उनको कोई फर्क नहीं। लेकिन आम इंसान दुनिया में कहीं भी रहता है, उसको इस चीज का नुकसान होता है। यहाँ एक बात और भी दी है कि कि Pablo Neruda जो ना अगेंस्ट वार था और वेपन्स के अगेंस्ट भी था कि वेपन्स भी नहीं होने चाहिए, ठीक है। और एक किस्म में कहते हैं क्रिटिसाइज करता है उनको, इंडस्ट्रियलिस्ट को, इंडस्ट्रियलिस्ट को और रिच पीपल को। पुअर का डिस्कशन किया है वहाँ, ठीक है, फिशरमैन का डिस्कशन किया है। आप कह सकते हैं कि वो लिबरल जो Pablo Neruda जो ना लेबर के पक्ष में था, लेबर के पक्ष में था वो, ठीक है। और आगे क्या कहता है देखो, what I want should not be confused. अब ये बताता है कि भाई मैं चाहता हूं जो मैं बता रहा हूं आप उस बात से कंफ्यूज मत हो जाना कि आप कहो सब गेम बंद कर दो, सब गेम बंद कर दो, दुनिया ही खत्म हो जाएगी, काम ही बंद हो जाएगा, सब कुछ रुक जाएगा दुनिया। कुछ चीजें हैं जिनको बंद नहीं कर सकते। विद टोटल इनएक्टिविटी, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। What is total inactivity discussed in the poem? Total inactivity का मतलब ये नहीं है to stop everything, each and everything. Total inactive होता है काम करना, इनएक्टिव पैसिव एक किस्म से जिसमें कोई कार्य नहीं होता। Life is what it is about, कहते हैं लाइफ नॉर्मल है, वो चलती रहनी चाहिए, लेकिन जो चीज नुकसान पहुंचाती है उसको स्टॉप करो। I want no truck up with death, मैं कोई डेथ नहीं चाहता, यानी किसी की डेथ नहीं होनी चाहिए सब कुछ रोकने के लिए। If you are not so single minded, single minded means personal interest हमारे नहीं है, हम अपने बारे में नहीं सोचते, हम दुनिया के बारे में सोचते हैं। अगर हम सिंगल माइंडेड हैं, अपने और अपने परिवार के बारे में सोचते रहेंगे तो दुनिया भी तो हमारा परिवार है, सब लोग ऐसा करने लग जाएंगे, then what will happen? And for once could do nothing. Perhaps a huge silence might interrupt this sadness. और जो सैडनेस है, हर इंसान सैड सैड रहता है, ये जो ह्यूज साइलेंस एक सेकंड की रहेगी जिसमें सबको चुप रहना है, वो शायद उसको इंटरप्ट कर देगी। साइलेंस तो वो भी है, आदमी के मन में जो उदास होता है वो साइलेंस होता है, बट उसका माइंड काम करता है और उसको इंट्रोस्पेक्ट करना है।
सोचना है ताकि उसको पीस हासिल हो जाए। और नेवर अंडरस्टैंडिंग our self, और इस प्रकार हम अपने आप को कभी भी नहीं समझ पाएंगे। Threatening our self with death, और हम अपने आप को मौत की कगार पर ले जा रहे हैं। Perhaps the earth can teach us as when everything sees dead and later proves to be alive. शायद हमें ये सारी शिक्षा जो हमारी पृथ्वी है वही हमें देगी। आज तो वो युद्ध के कारण सब कुछ जल जाएगा, लेकिन वो धीरे धीरे नेचर के हिसाब से फिर हरी भरी हो जाएगी और फिर लाइव हो जाएगी। Now I will count up to twelve and you keep quiet, I will go. What does it mean? I will go means I will also be keep quiet. मैं भी जो ना keep quiet करूंगा। अब इसमें question, what will counting up to twelve and keeping still us achieve? To introspect, to bring perfect calm, calm लाने के लिए। Do you think poet advocates total inactivity? अभी मैंने बताया था ना इस सेकंड क्वेश्चन, वहां total inactivity. No, the poet does not support total inactivity. He means only to understand from our inner self so that we can unite. The important things will continue. Inactive does not mean to stop each and everything. Emergency things will go on, but the things which are not required will not go on. ये उसका मतलब था। What is the sadness that poet refers to the poem? Sadness, sadness जो रेफर है वो इंडिविजुअल सैडनेस है। अगर हम सब इंडिविजुअल सैड रहेंगे, सैड रहेंगे और अपना अपने बारे में सोचेंगे तो poet refers to that sadness. What symbol from nature does the poet invoke to say that there can be life under apparent stillness? ये नेचर से क्या सिंबल किया था? The earth will alive, the earth will be alive. ठीक है, तो ये तो क्वेश्चन हो गया। अब इसका जो बड़ा क्वेश्चन है वो थीम है, वो आप कर लेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। मेन आइडियाज थीम है, पूरी पोएम में मीनिंग से आपको आ जाने चाहिए। अब मैं इसमें कुछ इसके पोएटिक डिवाइसेस और आपको बता देता हूँ। जैसे पोएटिक डिवाइसेस में इसमें अब पोएटिक, अब पोएम छोटी है ना, तो थोड़ा आपको इसका आइडिया दे देता हूँ पोएटिक डिवाइसेस का कि पोएटिक डिवाइसेस होते क्या है। पहले एक पोएटिक डिवाइसेस होता है इमेजरी, ठीक है, इमेजरी।
ठीक है, इमेजरी का मतलब होता है जैसे आ, क्या बोलते हैं, पहले आपको मीनिंग समझना जरूरी है इन पोएटिक डिवाइसेस का, तब जाके आप आ, इसकी पोएटिक डिवाइसेस समझ सकते हैं। आमतौर पर दसवीं क्लास में आपने फिगर ऑफ स्पीच पढ़ा होगा। Figure of speech, figure of speech, इन्हीं को हम पोएटिक डिवाइसेस बोलते हैं। ठीक है, आज मैं आपको मेन मेन जो ना ये बता देता हूँ। वीडियो है ऊपर, आप उस वीडियो को देखिए पोएटिक डिवाइसेस के लिए। और आज मैं इसकी बता देता हूँ कि कई बार कई बार इमेजरी का, जैसे इमेज आप पढ़ते हो ना तो आपके माइंड में एक इमेज आएगी, बन जाएगी किसी भी चीज़ के बारे में, कोई नावल है, पोएट है, पोएट्री है। ठीक है, जैसे पिछली पोएम में हमने बताया था my mother at sixty six, आपने किया एट सिक्सटी सिक्स में जो पोएट है वो एक इमेजरी बनाती है ओल्ड एज की। ठीक है, और विंटर मून, ये सब पोएटिक डिवाइसेस यूज करती है वो। जैसे trees sprinting, sprinting, merry children, merry children, ये सब पोएट्री जो ना वो है। अब उसके बाद आती है सिमिली। सिमिली देखो, सिमिली का मतलब है, सिमिली का मतलब है a word or phrase that compare something to something else. एक वर्ड और फ्रेज किसी एक चीज से, मान लो नंबर एक से उसकी कंपैरिजन है, कंपेयर तो इस चीज से कर रहा है लेकिन मतलब कुछ और है, मीनिंग is different. ठीक है, समथिंग एल्स यूजिंग वर्ड्स, जैसे आमतौर पर वहां दो वर्ड कंपैरिजन का मतलब यह है, ध्यान रखना, जहां like, L I K E like और एज का प्रयोग होता है वहां उसको सिमिली बोलते हैं, याद रखना। ओके, उसके बाद सिमिली होगा। एक मेटाफर और पर्सोनिफिकेशन और मेटाफर और बता देता हूं ताकि आपको इस पोएम में जो भी है आप पर्सोनिफिकेशन देखो। सिंबल तो आपने मालूम है, सिंबल सिंबल का मतलब है एक छोटी सी चीज को एक बड़ी चीज बनाना, और जो प्रतीक जिसको हम बोलते हैं वो नॉर्मल चीज नहीं होती। इसमें जो ना पर्सोनिफिकेशन में ह्यूमन एंड नॉन ह्यूमन का कंपैरिजन करते हैं पोएट, ह्यूमन को नॉन ह्यूमन के साथ।
ह्यूमन को नॉन ह्यूमन के साथ कंपेयर करते हैं कि ताकि उसके अंदर ज़्यादा इफेक्ट आ सके पोएम के अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है मेटाफर। मैं अभी सिर्फ डेफिनेशन बना बता रहा हूँ आपको, मेन मेन क्वेश्चन ये आप आई बटन में जाके देख सकते हैं। मेटाफर एक वर्ड होता है कि कोई भी वर्ड है, जैसे चिल्ड्रंस फीलिंग पहली पोएम में था, एक एग्जांपल से समझ लो। चिल्ड्रंस फीलिंग ये my mother at sixty six में था, is an example of metaphor in the poem My Mother at sixty six. इसमें action of child is used for youth. Children का जो बच्चे का जो एक्शन है चिल्ड्रंस फीलिंग, वो यूथ का सिंबल बताया है, ठीक है। While her mother symbolize old age, जबकि उसकी माँ की जो एज है वो ओल्ड है, यानी बच्चा और माँ, बूढ़ी औरत और छोटे बच्चे, इसको बोलते हैं मेटाफर। यानी मेटाफर का प्रयोग किया गया है पोएम में इसके अंदर। अब उसके बाद अब हम आपको बताते थे मेन मेन इसकी जो आपकी जो फिलहाल जो आप पोएम कर रहे हैं Keeping Quiet. Keeping Quiet में मैं अभी आपको एग्जांपल दे देता हूँ, ऊपर लेता हूँ पहले पोएम में आपको ऊपर ले चलता हूँ ताकि पोएम में आपको वहीं मालूम पड़ जाए। प्रीवियस पेज पे जाएंगे हम कि ये मेटाफर यहाँ है तो इसका मतलब क्या है। पहले इसको हम इरेज कर लेते हैं। देखो, fisherman in the cold sea would not harm whales. ये देखो, fisherman in the cold sea would not harm whales, ये स्टेंजा में दो लाइन यूज करी है। ये इमेजरी है, इमेजरी का प्रयोग करके इसमें पोएट ने एक थीम, एक मेन आइडिया डालने का प्रयास किया है। वो फिशरमैन की image, vivid vivid image fisherman की क्रिएट करता है कि फिशरमैन जो ना अपना रोजगार के लिए भी जाते हैं और वैसे तो व्हेल्स को हार्म भी करते हैं, मछलियों को नुकसान भी पहुंचाते हैं, उनके जीवन के साथ खिलवाड़ भी करते हैं, लेकिन उनका ये रोजगार भी है, इसके बिना उनका काम नहीं चलता, ठीक है। Harming whales evoke a sense of peace and harmony between human and nature. अब ये तो फिशर तो ह्यूमन है, अगर वो कुछ दिन के लिए काम हो जाए, कीप हो जाए, तो वो जो सी एनिमल्स है उनके साथ रिलेशन हो जाएगा। इसका मतलब उनका ध्यान रख रहे हैं ये। This is called imagery, इसको हम इमेजरी बोलते हैं। ओके, अब पर्सोनिफिकेशन और देख लेते हैं। The salt, the man gathering salt would look at his heart. अब ये देखो, the man gathering salt would look at his heart hands. Heart का मतलब H E A R T, heart नहीं, आपका दिल वाला हार्ट नहीं भाई, एच यू है यहाँ। इसका हार्ट का मतलब है चोट पहुंचाना, नुकसान पहुंचाना, अटैक करना। यहाँ जो इसके अंदर personification human like qualities to the action of gathering salt, emphasizing the physical pain and weariness experienced by man's hand. कि ह्यूमन को प्रॉब्लम होती है, हाथ उसके घायल हो जाते हैं, इंसान को तकलीफ होती है। This is called personification. कैसे पर्सोनिफिकेशन होया कि ये तो नॉर्मल आदमी में काउंट होते हैं साल्ट गैदरिंग मैन, लेकिन इसके माध्यम से पोएट ने ये दिखाया है कि वो भी इंसान है जिसको हम कुछ नहीं समझते, उनको भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए अपने हाथों को देखने के लिए कि उनके हाथ घायल तो नहीं है, मौका मिलना चाहिए उनको भी। ठीक है, ये पोएट पोएम मैंने सारी जो है एन सी ई आर टी की बुक्स में बताया। अगला सिंबोलिज्म, सिंबोलिज्म में जैसे क्लीन क्लोथ्स, ये देखो अगला, ये क्लीन क्लोथ्स, यहाँ क्लीन क्लोथ्स का मतलब क्या है? रिच पीपल, उन्हीं के कपड़े साफ पाते हैं अमीर आदमी। तो ये सिंबल है, सिंबल ऑफ रिचनेस। इस प्रकार ये सिंबल का प्रयोग किया गया है। और alliteration, victory with no survivors, नीचे था ना विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स की जीत तो मिल जाएगी क्लीन क्लोथ्स वालों को, लेकिन सर्वाइवर्स कोई नहीं बचेगा, विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स। अब ये विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स भी ये एलिट्रेशन है। एलिट्रेशन कैसे कि भी जीत तो हो गई, युद्ध तो खत्म हो गया, लेकिन दूसरे कोई इंसान तो बचा ही नहीं। आपने किसको जीता? आपने जंगल जमीन इसको जीता, निर्जीव चीजों को जीता। तो इसका मतलब है we should sound in victory and survivors, जहां बार बार रेपिटेशन हो, जैसे ये विक्ट्री है, वी वी की साउंड है, फिर सर्वाइवर्स we we, तो ये बार बार एक ही अल्फाबेट जो ना रिपीट भी होता है इसमें। This is called alliteration, repetition of alphabets और म्यूजिकल साउंड्स।
ठीक है, इस प्रकार हमने आपको पूरी पोएम करा दी, थीम भी करा दिया, उसका स्टेंजा की explanation भी करा दी, रीडिंग कंप्रीहेंशन भी करा दिया, ठीक है, और छोटे क्वेश्चन भी, टेक्सचुअल क्वेश्चन भी करा दिए, इवन पोएटिक डिवाइसेस भी करा दिए। आशा मुझे आप इसको पूरा वीडियो को देखना, ये वीडियो अगर आप पूरी देख लोगे तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं समय नहीं देखता, समझना है तो वीडियो देखना पड़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ठीक है, so thank you very much for watching Principal Sir YouTube channel. Bye bye, see you next time.